आप सभी को प्यार भरी नमस्कार और धन निरंकार प्यारे संतों महापुरुषों जी। सतगुरु देह का नाम नहीं है, सतगुरु होता ज्ञान है। संपूर्ण हरदेव वाणी के शब्द संख्या 26 की ये लाइन, इस लाइन में ये कहा गया है कि सतगुरु शरीर का नाम नहीं है, सतगुरु तो ज्ञान का नाम है। एक सवाल खड़ा होता है कि यदि सतगुरु ज्ञान का नाम है, देह का नाम नहीं है, तो फिर ये कौन है? ये सवाल कई बार हमारे सामने आया है और हमने अपने तरह से उसका उत्तर देने का प्रयास किया है। यहाँ भी उस उत्तर को आपके सामने रखने का दास प्रयास करेगा कि ये कौन है। अगर सतगुरु ज्ञान है तो फिर ये कौन है? सबसे पहले बाबा बूटा सिंह जी महाराज को कहा गया कि सतगुरु बाबा बूटा सिंह जी महाराज। उनके बाद Baba Avtar Singh ji Maharaj को कहा गया कि सतगुरु Baba Avtar Singh ji Maharaj. उनके बाद सतगुरु बाबा Gurbachan Singh ji maharaj, उनके बाद सतगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज, उनके बाद सतगुरु माता सविंदर हरदेव जी महाराज और आज सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज। इनके नाम के आगे सतगुरु क्यों लगाया जा रहा है यदि ज्ञान ही सतगुरु है? अब संपूर्ण हरदेव वाणी के शब्द संख्या 26 को आप पूरा सुनिए। सदगुरु देह का नाम नहीं है, सतगुरु होता ज्ञान है। सतगुरु को एक देह समझना भूल है, अज्ञान है। वचन गुरु का गुरु होता है, गुरु वचन का पालन हो। गुरु की शिक्षा ही गुरु है, गुरु की शिक्षा धारण हो। गुरु का पहला वचन ही आया, यही प्रभु निरंकार है। दम दम पल छिन जोड़े रखना, इससे मन की तार है। गुरु हरि ये एक है, इसमें भेद न किंचित भाई है। कहे हरदेव कि युगों युगों से अटल यही सच्चाई है। अब शहंशाह Baba Avtar Singh ji Maharaj के शब्द सुनिए, जो Nirankari Mission की पुस्तक शहंशाह के पेज नंबर 138 पर अंकित हैं। मैं प्रतिदिन आपको बताता हूं कि गुरु गुरु के शब्द को कहा जाता है, न कि उसके शरीर को। संसार गुरु के संबंध में केवल इसलिए भूल का शिकार होता है कि गुरु कभी प्रकट रूप में होता है और कभी गुप्त रूप में होता है। जब यह शब्द अर्थात ज्ञान किसी घट अर्थात शरीर में प्रकट हो उठता है तो संसार अज्ञानतावश ईर्ष्या और बैर पर उतर आता है। इतिहास इस बात का साक्षी है कि सभी संत महापुरुषों को इस विरोध का सामना करना पड़ा है। तो देखा आपने दोनों स्थान पर यही बात कही गई है कि सतगुरु शरीर नहीं है, सतगुरु तो ज्ञान है। आप ज्ञान को सतगुरु समझें, शरीर को नहीं। जब सदगुरु बाबा हरदेव सिंह जी महाराज ने इस देह को छोड़कर इस निराकार में प्रवेश किया था तो एक कार्यक्रम में Nirankari Mission के प्रसिद्ध गीतकार जगत जी ने एक गीत गाया था कि सतगुरु तो कायम दायम है, ना आता है ना जाता है, हरदेव के रूप में पहले था, अब सतगुरु पूज्य माता है। सदगुरु के कहे हुए वचनों पर हम कभी भी सवाल नहीं खड़ा कर सकते, क्योंकि वो अक्षरशः सत्य होते हैं, उनमें संदेह की कोई गुंजाइश हो ही नहीं सकती कभी भी, ना पूर्व में, ना आज, ना आने वाले कल में, क्योंकि वो सदगुरु के वचन हैं। और सदगुरु के वचन यही हैं कि ज्ञान जो है वही सतगुरु है, शरीर सतगुरु नहीं है। लेकिन सवाल तो वहीं का वहीं खड़ा है कि यदि ज्ञान ही सतगुरु है तो फिर ये कौन है, इन्हें क्यों कहते हैं हम अपना सतगुरु? हमें जब भी किसी ब्रह्मज्ञानी महात्मा से या किसी सांसारिक व्यक्ति से भेंट करने का मौका मिलता है और बात गुरु पर चलती है तो फिर हम सीधे ही कह देते हैं कि हमारे सदगुरु तो माता सुदीक्षा जी महाराज हैं। ऐसा क्यों कहते हैं हम? तो आइए चलते हैं इस प्रश्न के उत्तर की तरफ। शरीर चाहे ज्ञान का हो, मतलब जिन्हें हम सदगुरु कहते हैं, चाहे शरीर इनका हो या हम जैसे साधारण इंसानों का, ये घट है, घट निवास स्थान आत्मा का, परमात्मा का, हाँ परमात्मा का भी, लेकिन घट सदा नहीं रहता, ये टूटता फूटता रहता है, आता है चला जाता है। और ज्ञान तो स्थायी है जो सदा रहता है, कभी मिटता नहीं है और ना कभी मिट सकता है। शरीरों की आयु होती है, निश्चित आयु, चाहे सदगुरु का शरीर हो या फिर हमारा, हम जैसे साधारण इंसानों का शरीर हो, ज्ञान की कोई आयु नहीं है। ये अनवरत बहती हुई एक दिव्य धारा है जो सदा से बह रही है और सदा तक बहती रहेगी। निरंकार कायम दायम रहता है, कभी भी मिटता नहीं है। लेकिन किसी भी घट में जब ये ज्ञान प्रकट होता है तो हमेशा से नहीं होता, पहले से प्रकट नहीं रहता ज्ञान और ना ही सदा रहता है। शरीर के रहते हुए भी ये ज्ञान उस शरीर से निकलकर किसी दूसरे शरीर में एंट्री कर लेता है। जिस तरह से शहंशाह Baba Avtar Singh ji maharaj के शरीर में जब ये ज्ञान उतरा तो फिर वो शरीर सदगुरु का शरीर बन गया। सदगुरु का शरीर का मतलब होता है परमात्मा का शरीर। परमात्मा के दो रूप हैं, साकार और निराकार। परमात्मा का निराकार रूप जो है वो अखंड है, अभेद है, निर्विकार है, निराकार है, ना मिटने वाला है, सब कुछ करने वाला है। लेकिन परमात्मा का जो दूसरा रूप होता है ना, जिसे हम साकार रूप हो कहते हैं, वो रूप होता है सदगुरु का।
लेकिन शरीर सदा नहीं रहता, जैसा कि पहले भी आया है। अब ये जो शरीर है ना, ये गुरु के शरीर हैं, गुरु नहीं है। गुरु है इनके अंदर बैठा हुआ वो ज्ञान जो सदा इन शरीरों में नहीं रहता। कभी-कभी तो इन शरीरों के जीवित रहते ही ये ज्ञान निकलकर दूसरे शरीर में जाकर स्थापित हो जाता है। जैसे सदगुरु Baba Avtar Singh ji maharaj के शरीर में जब बूटा सिंह जी के शरीर से निकलकर ये ज्ञान स्थापित हुआ तो वो कहलाए सतगुरु। लेकिन अभी उस शरीर की आयु पूरी नहीं हुई थी और उस शरीर की आयु पूरी होने से पहले ही ये ज्ञान निकलकर बाबा गुरबचन सिंह जी के शरीर में जाकर स्थापित हो गया।
वो शरीर मौजूद है, लेकिन उस शरीर की मौजूदगी के बावजूद ये ज्ञान उस शरीर से निकलकर जा बैठा बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज के शरीर में, और वो शरीर तब कहलाने लगा सतगुरु। ये ज्ञान जिस शरीर में आकर बैठ जाता है ना, और जितने समय तक बैठा रहता है उतने ही समय तक ये ज्ञान उस शरीर को कहलवाता है सतगुरु।
तो ये सतगुरुओं के शरीर नहीं है, ये ज्ञान है। जितने समय तक ज्ञान यहाँ मौजूद है ना, उतने समय तक ये शरीर कहलाते हैं सतगुरु। जैसे ही ज्ञान इन शरीरों से निकलकर किसी दूसरे शरीर में जाकर स्थापित हो जाता है, ये सतगुरु नहीं कहलाते, फिर वो शरीर कहलाता है सतगुरु। इस तरह से ये समझना चाहिए कि ये सतगुरुओं के शरीर हैं, सतगुरु नहीं हैं। सतगुरु जिस शरीर में जाकर बैठता है, मतलब ज्ञान जिस शरीर में जाकर के बैठता है और जितने समय तक बैठा रहता है उतने समय तक हम उस शरीर को कहते हैं सतगुरु। ठीक इसी तरह से जैसे Baba Avtar Singh ji maharaj के बाद उनके जीवित रहते रहते ये ज्ञान जब बाबा गुरबचन सिंह जी के शरीर में जाकर के बैठा ना, तो फिर Baba Avtar Singh ji maharaj सतगुरु नहीं कहलाए, फिर तो बाबा गुरबचन सिंह जी महाराज कहलाए सतगुरु। इसलिए ज्ञान सतगुरु है, शरीर सतगुरु नहीं है। धोखे में मत रहना, सतगुरु शरीर नहीं है, सतगुरु ज्ञान है। ये सतगुरु का शरीर है तब तक जब तक ज्ञान इस शरीर से निकल करके इस सारे संसार के मानवों को लाभान्वित करता रहेगा। तो बख्शिश करो, कृपा करो। इन्हीं शब्दों के साथ video को यहीं पर समाप्त करते हैं। कमेंट का सदा ही इंतजार रहता है, कमेंट में अपने सुझाव भी आप जरूर भेजिएगा और video पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, इसे शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना अपने संतों महापुरुषों तक। और यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके इस बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिएगा ताकि आने वाले video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही प्राप्त हो। इन शब्दों के साथ जय हिंद, नमस्कार और प्यार भरी धन्यवाद।